Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. आशा करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, काफ़ी अच्छी आपकी स्टडी चल रही होगी। तो देखिए दोस्तों, एग्ज़ाम की डेट्स काफ़ी क्लोज हैं आपके ग्रुप सी एग्ज़ाम जो होने वाले हैं। दिसंबर में पुलिस कांस्टेबल, जनवरी में फॉरेस्ट गार्ड और पटवारी का एग्ज़ाम प्रस्तावित है। तो काफ़ी अच्छे से आप लोग रिवीजन कर रहे होंगे और ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस सेट और मॉक टेस्ट अब लगाना शुरू कर दो आप लोग, ठीक है। बाकी देखिए, Uttarakhand Lok Sewa Ayog के द्वारा एक नोटिफिकेशन रिलीज किया गया है सात नवंबर को। थोड़ा महत्वपूर्ण है नोटिफिकेशन, इसलिए मैंने इसको साझा करना आवश्यक समझा। देखिए यहाँ पर जो आपकी एक भर्ती आई थी महाधिवक्ता कार्यालय में, जिसका पीसीएस प्री के साथ ही रिजल्ट आया था प्रारंभिक परीक्षा का, वो काफ़ी कम वैकेंसीज थी इसमें आरओ और एआरओ की। तो इसके मेंस के संबंधित एक महत्वपूर्ण नोटिफिकेशन आया है। मेंस में जो क्वालिफिकेशन मार्क्स पहले निर्धारित किए गए थे उसमें कुछ त्रुटि हो गई थी, यानी कि जितने जितने नंबर का आपका मेंस होता है ना, उसमें भी एक निश्चित क्वालिफाइंग मार्क्स होते हैं। अगर उससे कम आपके आएंगे तो आप वैसे ही डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। हालांकि कट ऑफ तो हमेशा ऊपर ही रहता है इससे, बट ये एक क्वालिफाइंग मार्क होता है। इससे कम अगर मेंस में कोई बच्चा लाता है तो मान लीजिए बाहर हो जाएगा। और यहाँ पर इस वाले चार्ट में जो ये मेंस के लिए आपका क्राइटेरिया चार्ट था कट ऑफ का, क्वालिफाइंग कट ऑफ का, ये मिस्टेक हो गई है। इसको आयोग ने क्या किया है, फिर से यहाँ पे दोबारा से दिया है और ये बोला गया है कि जो आपके आरक्षण की श्रेणी के अनुसार न्यूनतम क्वालिफाइंग परसेंटेज होगी मेंस की, वो इतनी होनी चाहिए, जिसमें जनरल के लिए 45% आपको लाना होगा। यानी कि अगर देखिए महाधिवक्ता कार्यालय में जो आर ओ ए आर ओ है, इसमें मेंस में आपके दो पेपर होते हैं, एक इंग्लिश का एक हिंदी का। दोनों पेपर 200-200 मार्क्स के होते हैं, है ना। तो 200 मतलब 400 मार्क्स का पूरा मेंस होता है आपका इसमें। अब 400 का आपको 45% कम से कम लाना होगा जनरल वालों को, इससे कम होंगे तो आप पहले ही डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे एग्जाम में से, ठीक है। हालांकि कट ऑफ तो इससे ऊपर ही रहती है, आप मान के चलो 400 में से कम से कम कभी कभी 250 से 300 के बीच में कट ऑफ रहती है। यानी कि कट ऑफ पहले से ही आप देखेंगे तो कम से कम आप देख पाते होंगे 60% के आसपास या 60 से 70 के बीच में रहती है इस वाले एग्ज़ाम की, क्योंकि जब हाईकोर्ट एआरओ और आरओ का रिजल्ट आया था उसमें लगभग इतनी ही कट ऑफ रही थी, ठीक है। तो अब इस कट ऑफ में थोड़ा संशोधन किया गया, जिसमें ओबीसी के लिए मिनिमम क्वालिफाइंग जो मार्क्स होंगे वो 40% होंगे, एससी एसटी के लिए 35% होंगे और ईडब्ल्यूएस के लिए भी 40% होंगे, ठीक है। इसके अलावा विज्ञापन की शर्तें यथावत रहेंगी, यानी कि जो बाकी चीज़ें थी वो सेम है, कोई भी बदलाव नहीं किया गया। लेकिन जो मेंस में आपका क्वालिफाइंग कट ऑफ परसेंटेज था उसको बढ़ा दिया गया है, इस चीज़ का ध्यान रखें। और ऐसा ही पीसीएस वगैरह के एग्ज़ाम में भी होता है दोस्तों। पीसीएस मेंस का एग्ज़ाम बहुत लोग देंगे अब जनवरी माह में, उसको प्रस्तावित है लास्ट वीक में। उसमें आपका जो फर्स्ट पेपर होता है भाषा का ना, उसमें 35% आना सभी के लिए अनिवार्य होता है पहले पेपर को। अब देखिए, तभी मैंने आज का ये वीडियो दिया, थोड़ा जानकारी को साझा कर लेते हैं। अगर देखिए पीसीएस मेंस में आपका जो पहला पेपर भाषा का है उसमें अगर आप 35% से कम लाते हैं तो आप पहले ही डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। उसके बाद आपकी मेंस की अन्य कॉपियाँ चेक नहीं की जाएंगी, ठीक है। ये कुछ कंडीशन होती है जो आपको पता होनी चाहिए।
और इसके अलावा अन्य सब्जेक्ट में जो आपके जनरल कैंडिडेट्स हैं लगभग उनको चालीस परसेंट लाना ही होता है, यानी कि टोटल मतलब चालीस परसेंट इसमें भी क्वालिफाइंग है आपका पीसीएस में, जो स्टेट की पीसीएस सर्विस होती है, इसमें मेंस में टोटल फोर्टी परसेंट आपका क्वालिफाइंग कट ऑफ परसेंटेज होता है मिनिमम। ये मिनिमम है, इससे कम लाने में तो डिस्क्वालीफाई आदमी, इंटरव्यू का कॉल नहीं आएगा। किसी कारणवश अगर वैकेंसी में आ, नाम आ गया तो किस्मत वाली बात है। कट ऑफ हमेशा मेंस एग्जाम में पचास पचपन परसेंट के आसपास ही रहते हैं। आप यूपीएससी देख लो, स्टेट पीएससी देख लो, लोअर पीएससी देख लो, इतना आपको स्कोर करना ही होगा, ठीक है। तो इन चीज़ों का भी आप ध्यान रखें, आपको ये बातें भी पता होनी चाहिए, इसलिए ये वीडियो दी गई दोस्तों। बाकी देखिए आप लोगों का एग्ज़ाम जो है दिसंबर और जनवरी माह में ग्रुप सी का, उसके लिए खूब मेहनत कीजिए दोस्तों। आप लास्ट टाइम की जो स्ट्रेटजी वीडियो थी वो देख लेना, मैंने अभी हाल में ही दी थी। अंतिम सात दिन, साठ जो दिन है आपके, सिक्सटी डेज़ की स्ट्रेटजी वो क्या होनी चाहिए, उसको एक बार वॉच कर लीजिएगा, ठीक है। और इसके अलावा खूब रिवीजन कीजिए अभी, और प्रैक्टिस सेट और मॉक टेस्ट ज़्यादा से ज़्यादा लगाइए। जिन लोगों का पटवारी, लेखपाल, फॉरेस्ट गार्ड आदि का एग्ज़ाम है, वो लोग कल से हमारे देखिए सात से हमारी प्रैक्टिस सेट शुरू हो गए थे एप्लीकेशन स्टोर पे। पटवारी, लेखपाल, फॉरेस्ट गार्ड के लिए सिक्सटी प्रैक्टिस सेट वाला, जिसमें डेली आपको एक प्रैक्टिस सेट मिलेगा, वो सीरीज़ शुरू हो चुकी है, आप उसमें भी इनरोल कर सकते हैं, ठीक है। बाकी स्टडी करते रहिए दोस्तों, और आने वाले वर्ष में अभी बहुत से एग्ज़ाम होने हैं, बहुत सी वैकेंसी आपको देखने को मिलेगी। और वैसे भी देखिए उत्तराखंड ग्रुप सी एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा जो गंद मची हुई थी उसको कहीं ना कहीं रोकने में कामयाब रही है गवर्नमेंट अभी तक तो। तो आने वाले भर्तियों में इसका कोई भी असर नहीं मिलेगा देखने को। तो अभी एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, तो ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत करें और अच्छे से अपनी स्टडी पे फोकस करें, टाइम बिल्कुल भी वेस्ट ना करें जिन लोगों का ग्रुप सी का एग्ज़ाम है। और मैं वही आपको फिर बोलूँगा, अपने आप पे कॉन्फिडेंस रखें, मोटिवेशन अपने अंदर हमेशा संचित रखें और खूब पॉजिटिव माइंड से ये सोच के पढ़ना है कि सिलेक्शन आपका होना ही है, तब जाके एनर्जी लेवल डबल हो जाता है। जल्दी मिलेंगे दोस्तों, अपना ध्यान रखिएगा, अच्छे से स्टडी करना। Thank you for watching. जय हिंद, जय देवभूमि।